Investment in securities market are subjected to market risk. Please read all the related document carefully before investing.
दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल trendwalatech के एक नए वीडियो के अंदर। जैसा कि आपने आज के वीडियो का थंबनेल टाइटल देखा होगा, आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Zerodha में gtt order कैसे यूज़ करते हैं, ठीक है। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप इतने आसान तरीके से मैं आपको बताने वाला हूं। अगर आप एक बिगिनर हैं, कभी भी आपने gtt order use नहीं किया है, कभी भी Zerodha में Options Trading में gtt order का इस्तेमाल नहीं किया है, तो आप बहुत ही अच्छे से सीख जाएंगे। कोई और वीडियो, कोई और ट्यूटोरियल देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो बस इस वीडियो को इत्मीनान से पूरा देखिएगा। पसंद आने पे आप लोग लाइक ज़रूर करेंगे, मुझे आशा है इस बात का। और चैनल को सब्सक्राइब सभी लोग नहीं कर रहे हैं, 95% लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। भैया करके देखिए, अच्छा लगता है, ना पैसा लगता है ना खर्चा लगता है। तो चलिए आपका टाइम वेस्ट किए बिना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप उन लोग समझ लेते हैं ये gtt order होता क्या है, ठीक है। gtt order में देखिए जीटीटी इसका अर्थ होता है पूरा गुड टिल ट्रिगर्ड, ठीक है, गुड टिल ट्रिगर्ड। तो बेसिकली यहाँ पे जो है gtt order हम ऑप्शन में जो लगाते हैं उसमें क्या होता है, जैसे हम नॉर्मली बाई करते हैं तो सिर्फ हम बाइंग प्राइस लगा पाते हैं अपने ऑर्डर के साथ, और उसके बाद हम जो है बाद में अलग से स्टॉप लॉस ऐड करते हैं। या तो स्टॉप लॉस ही ऐड कर सकते हैं या तो टारगेट ही ऐड कर सकते हैं। लेकिन gtt order में क्या है, हम बाई प्राइस भी लगा देंगे, स्टॉप लॉस भी लगा देंगे, टारगेट भी लगा देंगे, ठीक है। तीनों के तीनों ऑर्डर सिंगल ऑर्डर में हमारे कवर हो जाता है। इसी को कहते हैं gtt order ऑप्शन के अंदर, ठीक है। तो ऑप्शन के अंदर मेरे को दिखाने के लिए आपको मैं लाइव यहाँ पे चलता हूँ ऑप्शन चेन के ऊपर। तो ऑप्शन चेन Zerodha में खोलने के लिए बेसिकली आपको सर्च बार में यहाँ पे चाहे निफ्टी सर्च करिए, चाहे बैंक निफ्टी सर्च करिए, चाहे फिन निफ्टी सर्च करिए। मैं यहाँ पे मान लीजिए निफ्टी सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूँगा निफ्टी। निफ्टी लिखने के बाद यहाँ पे मैं स्पेस दूंगा तो निफ्टी का इंडिसेस यहाँ पे आ जाएगा। निफ्टी 50 लिख देता हूँ बेसिकली मैं यहाँ पे निफ्टी 50, और देखिए यहाँ पे निफ्टी 50 का इंडिसेस आ गया। इसको वॉच लिस्ट में मैं ऐड कर लेता हूँ प्लस पे क्लिक करके। तो ये हमारा निफ्टी देखिए निफ्टी 50 ऐड हो चुका है वॉच लिस्ट में। अब हम इसके अंदर अपना यहाँ पे खोलेंगे ऑप्शन चेन। तो इस निफ्टी 50 पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देख लीजिए यहाँ पे आप लोग को कुछ डाटा दिखाई देगा, कितने पे आज के दिन ओपन हुआ है, कितने का हाई लगाया, कितने का लो लगाया, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों को छोड़ते हुए अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको ऑप्शन दिखाई देगा ऑप्शन चेन का, ठीक है। तो इस तरह से ऑप्शन चेन भी आप Zerodha के अंदर देख सकते हैं। इस पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये सेंसिबल की तरफ से देखिए खुल के हमको आ रहा है सेंसिबल। यहाँ पे आप लोग जानते होंगे एप्लीकेशन है, तो सेंसिबल की तरफ से ये ऑप्शन चेन का डाटा हमारे पास खुल के आ चुका है। एक तरफ देखिए आपको दिखाई दे रहा है latest trading price of calls, ठीक है। कॉल्स का लेटेस्ट ट्रेडिंग प्राइस हमको इस तरफ दिखाई दे रहा है और इस तरफ जो है हमको पुट्स का लेटेस्ट ट्रेडिंग प्राइस दिखाई दे रहा है। अब जो है एक्सपायरी चल रही है हमारी इस टाइम पे, जो हफ्ता चल रहा है हमारा वो 21 सितंबर को एक्सपायर होगा। आज का जो तारीख है वो देख लीजिए 18 सितंबर है। तीन दिन के बाद एक्सपायरी होने वाली है इन सभी ऑप्शंस की। आपको पता ही है कि निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी में वीकली एक्सपायरी होती है, ठीक है। अब देखिए आज के दिन जो मार्केट है हमारा वो लगभग डाउन है, थोड़ा सा थोड़ा सा नीचे की तरफ है। तो मैं भी यहाँ पे आपको पुट बाई करके दिखाता हूँ। यहाँ पे पुट बाई करते हैं जब, तो उसके अंदर जीटीटी कैसे यूज़ करते हैं हम वही सीखेंगे, ठीक है। अभी देखिए हमारा जो निफ्टी है वो चल रहा है बीस हज़ार एक सौ चौरासी तिरासी पे चल रहा है, ठीक है। तो बीस हज़ार एक सौ का जो कॉल है हमारा यहाँ पे देख सकते हैं हम, सॉरी पुट है जो हमारा देख सकते हैं हम, वो चल रहा है लगभग चालीस रुपये पे। देखिए बीस हज़ार एक सौ का जो पुट है वो लगभग उनतालीस चालीस रुपये पे चल रहा है यहाँ पे। तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे इस साइड नहीं देखेंगे हम, कॉल साइड में नहीं देखेंगे, पुट साइड में हम देखेंगे। यहाँ पे बाई का भी ऑप्शन आ रहा है और एज वेल एज सेल का भी ऑप्शन आ रहा है। तो किसी भी ऑप्शन को हम जो है ना बाई भी कर सकते हैं और सेल भी कर सकते हैं। बस अंतर इतना सा समझ लीजिए कि किसी भी ऑप्शन में या चाहे कॉल बाई करिए चाहे पुट बाई करिए, बहुत ही कम फंड के अंदर आपका काम हो जाता है। लेस फंड में आपका यहाँ पे ट्रेडिंग आप कर सकते हैं अगर आप कॉल बाई कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप ऑप्शन बायर हैं तो कम फंड में काम चल जाएगा। लेकिन इसी के उलट अगर आप सेल करते हैं ऑप्शंस को, यहाँ पे देखिए कॉल साइड में भी सेल है, पुट साइड में भी सेल है। सेल करने में लगभग लाख रुपए, सवा लाख रुपए का खर्चा आता है एक लॉट को ही, ठीक है। तो इसीलिए हम जो रिटेल ट्रेडर होते हैं जिनके पास कम फंड होता है वो यहाँ पे ऑप्शन बाई करते हैं, क्योंकि इसमें कम फंड में भी काम हमारा हो जाता है। ऑप्शन सेलिंग में जो है काफ़ी बड़ा फंड लगता है, लेकिन उसमें पैसा भी अच्छा बनता है। तो यहाँ पे देखिए हम बाई पे क्लिक करेंगे। बाई पे हमने यहाँ पे क्लिक किया। बाई पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑर्डर को यहाँ पे देखिए हम रेगुलर पे ही रहने देंगे, ना तो एफ ए एम ओ ना तो आइसबर्ग में जाएंगे, रेगुलर पे ही रहने देंगे। अब क्वांटिटी में देखिए आपको पता होगा कि निफ्टी के अंदर एक लॉट के अंदर 50 क्वांटिटी होती है। तो यहाँ पे देखिए एक लॉट का बाई डिफ़ॉल्ट आ रहा है डाल के। अगर यहाँ पे बैंक निफ्टी होता तो उसमें 15 लॉट आते, ठीक है, 15 क्वांटिटी आती। फिर निफ्टी में अगर आप ट्रेड करते तो वहाँ पे 40 क्वांटिटी आती। तो ये क्वांटिटी वाइज मैं आपको बता रहा हूँ कितने कितने लॉट साइज होते हैं यहाँ पे निफ्टी, बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी में। तो मैं क्वांटिटी में 50 ही रहने देता हूँ एक लॉट। इसके बाद देखिए प्रोडक्ट टाइप में आप लोगों को ओवरनाइट पे क्लिक करना है, ठीक है। ओवरनाइट पे क्लिक करना है, इंट्राडे पे क्लिक नहीं करना है, नहीं तो आप लोग gtt order का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। देखिए नीचे gtt order खुल के आ रहा है। अगर मैं इंट्राडे पे क्लिक करूँ तो देखिए gtt order गायब हो जा रहा है। तो हम लोग ओवरनाइट पे ही क्लिक करके रखेंगे, ओवरनाइट पे क्लिक करके रखेंगे तो हम gtt order डाल पाएंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पे टाइप दिया गया है, टाइप में मतलब आप लोग जो है लिमिट पे ख़रीदना चाहते हैं ये ऑर्डर अपना, या कोई मार्केट पे ख़रीदना चाहते हैं, ठीक है। तो एक तरह से समझ लीजिए कि लिमिट पे अगर आप खरीदेंगे तो अपने मन का प्राइस यहाँ पे आप डाल सकते हैं, ठीक है। लिमिट पे देखिए आ गया तो हम यहाँ पे अपने मन का प्राइस डाल सकते हैं। लेकिन अगर यही हम मार्केट पे क्लिक कर दें तो जो मार्केट पे भाव चल रहा होगा, चाहे ऊपर चाहे नीचे, जिस भी रेट में मार्केट पे भाव चल रहा होगा उसी पे हमको यहाँ पे बाई करना होगा। तो बेसिकली आप लोग अगर आपकी सहूलियत के लिए मैं बताऊँ तो लिमिट से ही आपको बाई करना चाहिए कोई ऑर्डर। तो देखिए अभी मार्केट का भाव चल रहा है लगभग इकतालीस रुपये, तो मैं लिमिट पे क्लिक करके यहाँ पे उनतालीस रुपये लगा देता हूँ, यानी उनतालीस रुपये पे आएगा तो मेरा ऑर्डर बाई करिएगा, Zerodha से कह रहा हूँ मैं। इसके बाद देखिए gtt order पे हम आएंगे, सेट स्टॉप लॉस पहले ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सेट स्टॉप लॉस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए बाय डिफ़ॉल्ट माइनस टेन परसेंट का स्टॉप लॉस यहाँ पे आ रहा है, यानी अगर हमने यहाँ पे उनतालीस रुपये में खरीदा तो उसके दस प्रतिशत नीचे हमारा स्टॉप लॉस बाय डिफ़ॉल्ट लग जाएगा। आप चाहें तो ये स्टॉप लॉस चेंज भी कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। दस परसेंट है इसको बीस परसेंट जितना भी चाहें आप बना सकते हैं, बस ये माइनस का मार्क मत हटाइएगा। तो मैं माइनस का मार्क नहीं हटा के बीस परसेंट कर दूँ तो यहाँ पे बीस परसेंट नीचे हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा। इसी तरह से फिर टारगेट में आप लोगों को क्लिक करना है तो यहाँ पे भी बाय डिफ़ॉल्ट दस परसेंट का टारगेट यहाँ पे आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। इसको भी हम चाहें तो मॉडिफाई कर सकते हैं, इसमें कोई प्लस माइनस नहीं लगाना है हमको, बस यहाँ पे जो है जितने भी परसेंट का आपको प्रॉफिट चाहिए, बीस परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट, उतना यहाँ पे डालेंगे तो उतने परसेंट का टारगेट हमारा लग जाएगा। तो देख लीजिए हमारा यहाँ पे बाइंग प्राइस भी लग गया, यहाँ पे हमारा हम देख सकते हैं। इसके बाद नीचे देखिए स्टॉप लॉस भी हमने लगा दिया gtt order में और टारगेट भी लगा दिया। तो तीनों ऑर्डर हमारे एक साथ लग जाएंगे, बस हमको यहाँ पे स्वाइप टू बाई पे क्लिक करना होता है और ऑर्डर हमारा प्लेस हो जाएगा। ऑर्डर प्लेस होते ही ऑर्डर में चला जाएगा ऑर्डर सेक्शन में, और जैसे ही आपका भाव उनतालीस पे आएगा वैसे ही आपका ऑर्डर बाई हो जाएगा और सिस्टम में दो यहाँ पे ऑर्डर और लगेंगे, एक हमारा स्टॉप लॉस का, दूसरा हमारा टारगेट का, ठीक है। इन केस अगर हमारा माइनस बीस परसेंट का जो स्टॉप लॉस है ये ट्रिगर हो जाता है तो जो यहाँ पे टारगेट वाला ऑर्डर है वो कैंसिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर इन केस आपका टारगेट हिट हो जाता है तो स्टॉप लॉस वाला ऑर्डर ऑटोमेटिकली कैंसिल हो जाएगा। तो इस तरह से आप फ़ायदा उठा सकते हैं gtt order का Zerodha एप्लीकेशन के अंदर। तो मुझे उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आया होगा अच्छे से कि ऑप्शन के अंदर आप gtt order को कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं अपने फेवर में। बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, आप सभी लोग ट्रेडिंग में इसको ज़रूर से इम्प्लीमेंट करिए, यूज़ करिए। और मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक ज़रूर से करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।